हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों aajgar natak। Aajgar natak में 16 दृश्य थे, जिसमें आज हम चौथा दृश्य देखेंगे। इसमें दोस्तों एक थानेदार दिखता है जिसका नाम जालिम सिंह है और उसका एक हवलदार है जिसका नाम सेवक राम है। और तीसरा कैरेक्टर जो आएगा दोस्तों वो लाला का मुंशी रहेगा जिसका नाम शारदा था, जिसे आप दृश्य पहला में मिल चुके होंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं इन तीनों के बीच क्या बातचीत होती है। पर पहले हम जैसे कि हमेशा की तरह रिवाइज करते हैं ताकि कोई भी क्वेश्चन हमसे छूटे ना। लेखक का नाम था विश्वनाथ दसौंधी राज। लेखक का जन्म दोस्तों 15/4/1943 में हुआ और उनकी मृत्यु 16/10/2009 में हो गई। इन्होंने इसका प्रकाशन बालाडीह खोरठा कमेटी से करवाया और इस नाटक का प्रकाशन वर्ष था 2004। अब आइए हम कैरेक्टरों के नाम जानते हैं। पहला था अघनू लाला जो कि गांव का महाजन है। दूसरा है मंगरा जो अघनू लाला का बेटा है। तीसरा है शारदा प्रसाद जो कि अघनू लाला का मुंशी है। चौथा है जालिम सिंह जो कि एक थानेदार है। उसके बाद बाबा भगत गांव का पुजारी है। उसके बाद गोबर है जो कि गरीब किसान है। मथुरा है जो गांव का गरीब किसान है। तेतरा मांझी है जो कि एक आदिवासी है। फुलवा नाम की एक लड़की है जो कि महरा जाति की है। सुगिया नाम का एक आदमी है और बितना नाम की एक आदमी है और उसकी वाइफ का नाम है बिजली। एक सिपाही और एक थानेदार है। तो आइए आज देखते हैं कि इस दृश्य में क्या दिखाया गया है। पहले स्थान के बारे में बताया जाता है, तो पहले खोरठा पढ़ेंगे, उसके बाद उसकी हिंदी।
स्थान चरक पहरी थाना। समय बिहान। थाना भीतर थानेदार जालिम सिंह आपन कुर्सी बैसल है। पासे एगो सिपाही खड़ा। स्थान में दिखाया जाता है कि एक थाना है और थाना के भीतर जालिम सिंह नाम का एक थानेदार है जो अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ है। उसके पास एक सिपाही खड़ा। जालिम सिंह कहता है, तोरा जाने के चाही कि तोय एगो थाना के सिपाही, तो यहाँ सरकारी सेवक, तोर पासे बल बुद्धि सोभे कुछ हो, तो यहाँ झारखंड बोन पहरी में जनी छवा छोड़ाई के सेवा करे ना आइल। जालिम कहता है कि तुम एक थाना के सिपाही हो, तुम यहाँ का एक सरकारी सेवक हो, तुम्हारे पास बल बुद्धि सब कुछ है, तुम यहाँ झारखंड के एक जंगल में पहरी हो, तुम अपनी औरत और बच्चों की यहाँ सेवा करने नहीं आए। सेवक राम जानी हुजूर। सेवक राम कहता है, मैं जानता हूँ मालिक। जालिम फेतई तोय बोका जाइनेस काम काहे करे है? ई बोन पहरी तोरा कोनो काम नाय देतो, काम देतो सायटा जेटा तोय कमाएबे। जालिम सिंह कहता है, फिर तुम बेवकूफ़ वाला काम क्यों करते हो? ये तो ये जंगल और पहाड़ तुम्हें कोई काम नहीं देंगे, काम वही देगा जो तुम पैसा कमाओगे। सेवक राम एहटो हमें जानी हुजूर। सेवक राम कहता है, ये तो मैं जानता हूँ। जालिम सिंह कहता है, तोय की जाने, तोय कुछ नाय जाने। जान तले ता हमरो धारे सुखेक दिया बरतलई और तोरो घारे। आइज इहाँ तोर चादर बछर भई गेलो, हमरो चादर से ऊपर भई। जालिम सिंह कहता है, तुम कुछ नहीं जानते, तुम जानते तो हमारा हमारे घर भी सुख का दिया जलता और तुम्हारे घर भी। तुम्हें यहाँ आए हुए चार साल हो गए और मेरा भी चार साल से ऊपर हो गया है। सेवक राम कहता है, मेंतुक हुजूर हमें करब की, यहाँ सोभे लोग गरीब हियाक, मानुस दिन रात खटलो पर भूखे रहे हथ, ककरो घारे एगो टाटी तक नाय देखे पावे ही। सेवक राम कहता है, लेकिन हुजूर मैं क्या करूं, यहाँ के लोग बहुत गरीब हैं, दिन रात खटते हैं पर भूखे रह जाते हैं, किसी के घर में एक अच्छी छत भी नहीं है। जालिम सिंह कहता है, ककर घारे टाटी है और ककर घारे नाय, ईटा देखे खातिर सरकार की तोहर यहाँ भाली करल हो, तोय गोरू लागे, कधियो तोर सुधि बुद्धि नाय होतो। जालिम सिंह कहता है कि किसके घर छत है और किसके घर नहीं, ये देखने के लिए तुम्हारा सरकार ने बहाली नहीं किया है। तुम एकदम बुद्धू हो, जो तुम्हें सुध बुध कुछ भी नहीं है। सेवक राम सेटा के कहे पारे हुजूर। सेवक राम कहता है, ये मैं कैसे कह सकता हूँ हुजूर। जालिम बड़े बड़े आँख कर, बड़ा बड़ा आँख करके कहता है, के के पारे, अरे गोरू हमें काहे रहल हियो, हमर बात मान, हमें यहाँ थानेदार, आर थानेदार माने तोय बेस कइर जाने जे ओकर ठिन कते बुद्धि होवे। जालिम सिंह कहता है कि जालिम सिंह बड़ी बड़ी आंखें करके कहता है कि कौन कहने सकता है, तुम एकदम बुद्धू हो, हमारी बात मानो, हम यहाँ के थानेदार हैं।
तुम अच्छी तरह जानते हो कि किसके पास बुद्धि अधिक होता है। सेवक राम, सेटा हमें जानी हुजूर, बुद्धि नाय रहले कि तोहे दलान घार बनवे परतले, फेरिक बेटीक बिहाय लाखों टाका पानी जैनस बहाई देले। ई काम तोहार काड़ा केउ करे नाप नाय करे। सेवक राम कहता है, ये तो मैं जानता हूँ हुजूर, आपका अगर बुद्धि नहीं रहता तो आप इतना बड़ा दलान जैसा घर बना पाते, अपनी बेटी की शादी में लाखों रुपया पानी की तरह बहा पाते। ये काम आपको छोड़कर कोई नहीं कर पाता। जालिम, हाँ अबे तोर दिमागे घुसलो, जधिया आरो तनी तोर दिमागे घुस जीतो तहिया तोहू दलान ठोकबे आपन घारे। जालिम सिंह कहता है, हाँ अभी तुम्हारा दिमाग में मेरा बात घुसा, जिस दिन तुम्हारे बात में दिमाग में ये बात घुस जाएगी उस दिन तुम भी दलान जैसा कोठी अपने घर बना। सेवक राम, अबे सोभे बुझी गेली, आबे हमहू दलान ठोकब आर बेटीक बिहाई टाका बिछाई देब हुजूर। सेवक राम कहता है, अब मैं समझ गया हूँ, अब मैं भी बड़ा सा घर बनाऊंगा और बेटी की शादी में पैसों को बिछा। जालिम सिंह कहता है, ताबे आर देरी काहे, सो जहाँ जकरा पैबी मोटा मोटा आसामी थाएक के थाना लई आन। हमें जानी झारखंडेक मानुष सीधा होवे, एक बेर डरवल परे गदाक गदा टाका। तखनी अगनू लालाक मुंशी शारदा पारेस आगमन होए है। जालिम सिंह कहता है, तब और देरी क्यों कर रहे हो, जाओ और जहाँ मोटा मोटा आसामी को देखो उसे पकड़कर थाना ले आओ। हम जानते हैं कि झारखंड के मनुष्य सीधा होते हैं, एक बार डरेंगे तो तुरंत ज़्यादा ज़्यादा पैसा देने लगेंगे। तभी अघनू लाला का मुंशी शारदा प्रसाद वहाँ आता। शारदा, जोहार हुजूर। शारदा आकर प्रणाम करता है। जालिम, जोहार जोहार, की बात लागे? जालिम सिंह कहता है, प्रणाम, क्या बात है? शारदा, बात ता हुजूर छोटो मोटो आर नाय ता खूबे बड़ो। शारदा कहता है, हुजूर बात तो एकदम छोटा मोटा है और नहीं तो बहुत बड़ा है। जालिम, माने तोय केहे की चाहे है? जालिम सिंह कहता है, बताओ तुम क्या कहना चाहते हो? शारदा, आर की कहबो हुजूर, जखन घोर कलयुग आई गेल है तखन यहाँक मनुष्य के ईमान धर्म सोभे बदल बदल। शारदा कहता है, और क्या कहेंगे हुजूर, घोर कलयुग आ गया है, यहाँ का मनुष्य का ईमान धर्म सब कुछ बदल गया है। जालिम कड़क कर कहता है, हमारा ईमान धर्म आर धरम मुझपे नाय हतौ, साफ साफ कह की लगाई। ये ईमान धर्म मुझे मत बताओ, साफ साफ कहो क्या बात। शारदा, आर साफ साफ छाड़ा हमें की कहबो हुजूर, इगे गाँव के गोबरा लागे। भूखे मोरे हल तखन लाला जी पाँच हजार टाका पोठी माछ जाइसन गिन देलहिन। गोबरा आपान घर, खेत, पथार साभे लालाक नाम करेल देल। आइज गोबरा उलट गइल, ओकर बोलियो बदल गइल। ऊ केहे है कि हमें टाका नाय लेले ही। इतने नाय हुजूर, ई लिखल कागज के खातिर तैयार नाय। मुंशी शारदा प्रसाद इतना एगो कागज जालिम सिंह के दे। शारदा प्रसाद कहता है, हम आपसे साफ साफ कहते हैं हुजूर, एक गांव का गोबरा है जो भूखे रहता था और उसे भूखा देकर लाला जी ने पाँच हजार के, के पैसा गिनकर उसे दिया। गोबरा अपना खेत, घर, बारी सब लाला के नाम कर दिया। अब गोबरा है सो उलट गया है। वो ये बात उसका बोली भी बदल गया है। वो कहता है कि हम कोई पैसा नहीं लिए, हम हुजूर के पास से एक भी पैसा नहीं लिए हैं और ये लिखा हुआ कागज़ को भी मानने के लिए तैयार नहीं है। इतना कहकर मुंशी जालिम सिंह को एक कागज़। जालिम सिंह कहता है, ई त सोभे लिखल दे, सोभे उ लाला ठिन बेच देल है, एकर में ओकर अंगूठा के निशान भी है, ई झूठ होवे नाय पारे। जालिम सिंह कहता है, यहाँ तो सब लिखा हुआ है, वो तो सब लाला के पास बेच चुका है और उस पर उसके अंगूठे का निशान भी है, यह झूठ कैसे हो सकता। शारदा खुशी भई, झूठ कैसे तई हुजूर, हमार लाला जी न्याय के प्रेमी लागत, ऊ कधियो अन्याय करे नाय पारत। अबे हुजूर के सामने बात रखल गेल है, तब त हुजूरे जे करबे। शारदा प्रसाद कहता है खुश होकर, झूठ कैसे है हुजूर, हमार लाला, मेरे लाला जो हैं वो अन्याय के प्रेमी हैं, वो कभी किसी के साथ अन्याय नहीं कर सकते। अब आपके सामने बात रखी गई है, अब आप जो कर। जालिम, हमें यहाँ थानेदार माने ई क्षेत्रेक मालिक, हमार यहाँ रहल पर ई अन्याय होए नाय देभी। सेवक राम। जालिम सिंह कहता है, हम यहाँ के थानेदार हैं और ये क्षेत्र का मालिक हैं, हमारे रहते यह अन्याय नहीं हो सकता है। और आवाज़ सेवक राम को देते हैं। सेवक राम वहाँ आता है। सेवक राम कहता है, हुजूर। माल जालिम, तो सोभे बात सुन ले हे। जालिम सिंह कहता है, तुम सब बात सुन लिया ना। सेवक राम, हाँ हुजूर। सेवक राम कहता है। जालिम सिंह कहता है, त तैयार होई तो हमार संगे जाई ले।
आइज देखब ककर नाम गोबरा लागी। जालिम सिंह कहता है अगर तुम तैयार हो तो हमारे साथ चलो, आज मैं देख लेता हूँ कि किसका नाम गोबरा। शारदा, तोहें हुजूर नाय देखबे त आर के देखइत, ई काम आइजे भेले ठीक रहित हुजूर। शारदा प्रसाद कहता है कि ये आप नहीं देखिएगा तो कौन देखेगा, ये काम आज ही हो जाए यही ठीक रहे। जालिम, सोभे ठीक रहित, मेन्तुक ओवर अगुवाई हमरो त ठीक रहना जरूरी है। जालिम सिंह कहता है सब ठीक रहेगा लेकिन मुझे पहले मुझे ठीक रहना। शारदा कहता है सत्य वचन हुजूर, तोहरा ठीक राखे खातिर त लाला जी हमार यहाँ पठवल हथ, एगो भोरक ढोंगा दे देही। शारदा सिंह कहता है सत्य बोल रहे हैं हुजूर, आपको ठीक रहने रखने के लिए ही तो लाला जी हमें यहाँ आपके पास भेजा है और एक ठोंगा थाना थानेदार को दे दे। जालिम सिंह कहता है ई की लागो, ये क्या है? शारदा सिंह कहते हैं, शारदा प्रसाद कहते हैं आर की रहित हुजूर, इधर बुतरू खातिर लाला जी देल हथुन। शारदा प्रसाद कहता है और क्या रहेगा हुजूर, आप आपके बच्चों के लिए लाला जी ने आपको दिया। जालिम सिंह कहता है त ठीक है, तोय त जाने हम ई सब के पसंद नाय करी, मेन्तुक तोय जखन गीदर बुतरुक नाम करले तखन आर करब की, दे। जालिम सिंह ठोंगा राख ले है। जालिम सिंह कहता है तो ठीक है, तुम जानो, मुझे तो ये सब पसंद नहीं है, लेकिन जब तुम हमारे बच्चों के नाम लिए तो मैं इसे रख लेता हूँ। और जालिम सिंह ठोंगा रख ले। सेवक राम कहता है अबे हमें जाय पारी हुजूर। सेवक राम कहता है क्या मैं अब जा सकता हूँ? जालिम जालिम सिंह कहता है हाँ हाँ जाय पारे, साभे काम पेछू आर तोर काम आगू भई के कर रहतो, ई कामे की करे कथ हतई आर की नाय हमी जानी। शारदा प्रसाद वहाँ से चलाए चले। जालिम सिंह कहता है हाँ तुम जा सकते हो, अब सबका काम पीछे होगा, तुम्हारा काम सबसे पहले होगा, ये काम के आगे और कुछ नहीं होगा। शारदा प्रसाद वहाँ से चला जाता है। जालिम सिंह कहता है देखले सेवक राम, बुद्धि रहले भगवाने छपरी फाड़ के दे है, आइज बसले बसले पाई गेली के हार। जालिम सिंह कहता है देखा सेवक राम, बुद्धि रहेगा तो भगवान छप्पर फाड़ कर देते हैं, बैठले बैठले देखा मैंने कितना बड़ा पैसा। सेवक कहता है अजगर की काम करे हुजूर, आपने ओकर मुँह आहार ई के ढूंढक जाई, ई साभे भगवान एक लीला आर खेला। सेवक राम कहता है अजगर अजगर क्या करेगा, उसके मुंह में।
अजगर क्या काम करता है? वो मुंह फाड़ता है तो उसका आहार अपने आप अंदर चला जाता है। ये तब ये सब तो भगवान की लीला और। जालिम सिंह कहता है, हाँ आइज तनी बेसी बुद्धि तोर भेलो, जो ऐसन बुद्धि कर ताबे पेट भरतो। सेवक राम चले जा है और पर्दा गिर जा। जालिम सिंह कहता है, हाँ आज तुम्हें बुद्धि आया, ऐसने बुद्धि रखोगे तभी पेट भरेगा। ये कहकर सेवक राम चला जाता है और पर्दा गिर जाता है।
और यही दोस्तों नाटक खत्म हो जाती है। आपको अरुणा मैम की आवाज़ कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमें यह कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं दोस्तों कि आखिर जालिम सिंह क्या सचमुच में अजगर जैसा था जो कि लाला के दिए हुए गिफ्ट को तुरंत निगल गया और गोबर को सबक सिखाना चाहता था। क्या गोबर सच में गलत था? आपने जो पहला दृश्य पढ़ा था उसके हिसाब से बताइए, क्या गोबर को सचमुच लाला ने पाँच हज़ार दिए थे? अंगूठा कैसे लगवाया था? आपको याद है ना? वरना फिर से पहला दृश्य देखिए दोस्तों, क्योंकि एग्ज़ाम में कुछ भी पूछ सकता है और मैं नहीं चाहता कि मेरे व्यूअर्स कभी भी एग्ज़ाम में कम नंबर लाएं। तो आप हमें कमेंट सेक्शन में इसे बताएं ताकि आपको याद हो कि आखिर लाला गलत था, अजगर गलत था, या फिर सभी गलत थे, या फिर गोबरा गलत था। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों। और मैं आपको फिर से एक नए दृश्य के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद। आपने मुझे इतना देर तक सुना, इसके लिए धन्यवाद दोस्तों। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट दृश्य में, तब तक के लिए bye bye, have a nice.